नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Techno Series यूट्यूब चैनल के अंदर और आज की इस वीडियो के अंदर। एंड दोस्तों, आज की वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल एंड बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप किसी का भी whatsapp अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर चला सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। देखिए, कई बार हमारे साथ क्या होता है फ्रेंड, हमारी गर्लफ्रेंड होती है या फिर हमारे दोस्त होते हैं, तो हमें बताएं कि अरे किससे बातें करते हैं, क्या करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो आप सभी लोगों के लिए है, पूरी वीडियो ध्यान से देखते रहिएगा, क्योंकि ये वीडियो देखने के बाद दोस्तों आप किसी का भी whatsapp चला सकते हो। मतलब आपका फ्रेंड हो, आपकी गर्लफ्रेंड हो, किसी का भी whatsapp आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर चला सकते हो और सामने वाले को पता ही नहीं चलेगा। एंड उसके साथ साथ में आप उसकी प्रोफाइल चेंज कर सकते हो, स्टेटस चेंज कर सकते हो, एंड उसी के साथ साथ में आप उसके पूरी चैट के अंदर कौन कौन लोग हैं, चैट हिस्ट्री पूरी देख सकते हो और किसी को भी मैसेजेस भी कर सकते हो। मतलब पूरा का पूरा whatsapp आपके कंट्रोल में हो जाएगा। बस दोस्तों आपके पास एक चीज़ होनी चाहिए, जिसका भी आप whatsapp चलाना चाहते हैं उसके whatsapp नंबर आपके पास होने चाहिए और बस दोस्तों आप उसका जो है whatsapp अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर चला सकते हैं। तो किस तरीके से चलेंगे, तो यही जानकारी के लिए मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। पूरी स्टेप बाय स्टेप आप सब लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से आप किसी का भी whatsapp अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर चला सकते हैं। पूरी वीडियो ध्यान से अनंत तक वीडियो को जरूर देखेगा। अगर थोड़ा भी पार्ट मिस कर दोगे वीडियो का तो आपको समझ ही नहीं आएगा और फिर आप वीडियो सही तरीके से नहीं देख पाओगे। तो पूरी वीडियो ध्यान से जरूर देखेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले सबसे पहली बात दोस्तों कि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया था, लाइक के बटन में क्लिक करके लाइक कर लीजिए, ताकि दोस्तों मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो जो है और भी अपलोड कर पाऊँ। इस वीडियो का लाइक टारगेट रखेंगे दोस्तों 200 लाइक या फिर 500 लाइक, 500 लाइक रखते हैं दोस्तों। प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, लाइक के कोई पैसे नहीं लगते दोस्तों, 500 लाइक बहुत कम है आपके लिए। आप एक एक लोग लाइक करते हैं, आप लाइक कीजिए, उसके बाद आप पूरी वीडियो देखिए। आपको अगर वीडियो पसंद आती है तो शेयर के बटन में क्लिक करके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, ताकि आपके दोस्त भी जो है लाइक करेंगे। प्लीज़ यार रिक्वेस्ट है, बहुत ही मेहनत से वीडियो बनती है, ना ही आपके कोई पैसे लगते हैं लाइक करने के और ना ही दोस्तों मेरे को कोई पैसे मिलते हैं लाइक करने के लिए, मेरे, मेरे को मोटिवेशन मिलता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और Techno Series यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा, ताकि ऐसा करने से दोस्तों फायदा ये होगा कि मेरे चैनल में जुड़ जाएंगे और कोई भी नया वीडियो आएगा तो सबसे पहले आप सभी लोगों को पता चल जाएगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि मैं नई नई whatsapp के tricks and tips and mobile phone की डेली टू डेली लाइफ के अंदर काम आने वाली बहुत सारी वीडियोज अपने चैनल पर डालता हूँ, जो कि आपको सबसे पहले ही पता चलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। तो सबसे पहले गाइज करना क्या पड़ेगा आपको, सबसे पहले जो है आपको अपना मोबाइल फ़ोन का जो है क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। एक बात मैं आपको पहले ही बता देना चाहता हूँ कि जिसका भी whatsapp आप चलाना चाहते हो उसके नंबर आपके पास होने जरूरी है। आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। अपना क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको सर्च करना है web dot whatsapp dot com. जी हाँ दोस्तों, web dot whatsapp dot com आपके ऊपर सर्च कर देना है। मैं तो कई लोगों के whatsapp चला रहा हूँ, उनको पता ही नहीं चलता और पूरी की पूरी चैट हिस्ट्री, उनकी प्रोफाइल वगैरह चेंज करता रहता हूँ। ओके, तो सबसे पहले ये आपको ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए ऊपर थ्री डॉट का बटन है, इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा रिक्वेस्ट डेस्कटॉप साइट। ओके, इस पर आपको जो है इसको मतलब कि इनेबल कर देना है, समझ रहे हो, इसको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आपके सामने इस तरीके का एक जो है नया इंटरफेस जो है आपके सामने शो हो जाता है।
तो गाइस जब भी आप डेस्कटॉप साइड में ओपन करोगे ना तो आपके सामने इस तरीके का एक जो है क्यूआर कोड आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्यूआर कोड ओपन हो जाएगा एंड ये क्यूआर कोड दोस्तों आपको यहाँ पर जनरेट होगा। उसके बाद whatsapp यूज़ करना चाहते हैं, उसका मोबाइल फ़ोन आपके पास होना चाहिए। जी हाँ गाइस, थोड़ा मतलब तकरीबन पाँच सेकंड के लिए, पाँच सेकंड के लिए उसका जो मोबाइल फ़ोन है उसका आपको पास होना चाहिए। उसके बाद गाइज़ क्या करना पड़ेगा आपको, सबसे पहले मैं आपको यही बता देता हूँ। सबसे पहले गाइज़ आपको बता देता हूँ, सबसे पहले जो है मैं अपना दूसरे वाला फ़ोन ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे दोस्तों हमको जो है बता देता हूँ। ओके, तो गाइज मैं अपना दूसरा वाला फ़ोन जो है यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ आपके सामने। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है मेरा दूसरा वाला मोबाइल फ़ोन। और अभी दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि इस मोबाइल फ़ोन पे क्या करना है। ये मोबाइल फ़ोन समझ लीजिए मेरा एक जो है मतलब कि गर्लफ्रेंड का मोबाइल फ़ोन है। तो उसके मोबाइल फ़ोन में आपको थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे देखिए आपको whatsapp वेब का बटन है, whatsapp वेब पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइज क्या होगा, आपको ऐसा इंटरफेस शो होगा, आपको ओके के बटन पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद ऐसा दोस्तों एक क्यूआर कोड स्कैन करने के लिए आएगा। तो जो दोस्तों अभी आपको मैंने क्यूआर कोड बताया था जो कि ये क्यूआर कोड है, तो इस क्यूआर कोड को जो है वो आपको कैमरा आता है, जो आप मतलब ये कैमरा आ रहा है, मतलब कैमरा ओपन हो चुका है। इस कैमरे से दोस्तों जो है वो, वो क्यूआर कोड जो है स्कैन करना है। तो यहाँ पे देखिए ये क्यूआर कोड है, तो मैं उस फोन को लाता हूँ, इस क्यूआर उस फोन का जो कैमरा है इसके ऊपर रख देता हूँ ये क्यूआर कोड स्कैन करने के लिए। और जैसे ही इसने किया सिंपली गाइस ये क्यूआर कोड स्कैन हो गया और क्यूआर कोड स्कैन होते ही गाइस यहाँ पे देख सकते हैं ऐसा इंटरफेस तो हो गया और उसका whatsapp जो है यहाँ पे ओपन हो चुका है। अभी दोस्तों मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता देता हूँ दोस्तों कि मेरा मोबाइल फोन काम कर रहा है या नहीं कर रहा। मैं अपने दूसरे वाले मोबाइल फोन से जो है एक मैसेज करता हूँ किसी को और अभी यहाँ पे रिजल्ट मिल जाएगा मेरे को। यहाँ पे देखिए मैंने किसी को मैसेज किया, मैसेज मैंने इसी पे किया है पर रिजल्ट मिल गया। अब मैं इस चैट को ओपन कर सकता हूँ, जो भी चैटिंग की है वो मैं यहाँ पर देख सकता हूँ। हेलो लाइक कर दो वीडियो को, जो भी यहाँ पे लिखा हुआ था मैंने यहाँ पर देख सकता हूँ, वीडियो वॉच कर सकता हूँ। उसके बाद मैं इसकी चैटिंग कर सकता हूँ। I mean यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने एक चैट कर ली और यहाँ पे देखिए मैंने मैंने भी हेलो लिख दिया। इस तरीके से दोस्तों आप जो है मतलब किसी को भी whatsapp अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर यूज कर सकते हैं और सामने वाले को पता ही नहीं चलेगा। तो इस तरीके से सब कुछ काम कर सकते हैं आप। हेलो हाय बाय जो भी लिखना है आप लिख सकते हैं और आसानी से दोस्तों जो है किसी को फोटो भेज सकते हैं। यहाँ पर देखिए इस पर क्लिक किया, यहाँ पे मैं फोटो भेज सकता हूँ किसी को, थ्री डॉट पर क्लिक करके उसको ब्लॉक कर सकता हूँ। जो काम करना चाहे आप whatsapp कर सकते हैं, बस आपको वेबसाइट पर जाकर विजिट करना पड़ेगा। तो इस तरीके से सब कुछ काम दोस्तों आप अपने एंड्रॉइड मोबाइल से कर सकते हैं और किसी का भी whatsapp आप अपने मोबाइल फोन के अंदर चला सकते हैं। देखिए दोस्तों गलत काम का बिल्कुल यूज़ मत कीजिए, क्योंकि मैं मेरा इस वीडियो का मकसद सिर्फ यही है कि दोस्तों आप जो है मतलब किसी का whatsapp अपने फ़ोन के अंदर यूज़ कर पाएँ, दूसरा फ़ोन जो है दूसरे फ़ोन का whatsapp अपने फ़ोन में यूज़ कर पाएँ। बाकी मेरा मकसद ये नहीं है कि आप किसी के साथ में गलत कर रहे हैं या फिर कोई गलत कर रहे हैं आप किसी के साथ काम, ये मेरा बिल्कुल भी मकसद नहीं है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है दोस्तों वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, क्योंकि शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलना। क्योंकि दोस्तों मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियो जो है और भी अपलोड करता रहता हूँ मेरे चैनल पर, तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों अगली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए thank you guys.